Gulab jamun एक ऐसी मिठाई है जो हर किसी का फेवरेट होता है, बस इसे देखते ही खाने का मन करता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बेहद स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाली gulab jamun chamcham की रेसिपी, जिसे बनाना एकदम आसान होता है। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। तो gulab jamun chamcham बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर गिट्स का इंस्टेंट रेडी मिक्स लिया है, जिससे gulab jamun बनाया जाता है। आप किसी भी ब्रांड का कोई भी रेडी मिक्स ले सकते हैं। तो ये देखिए 500 ग्राम का पैकेट था, मैंने इसमें से आधा बना लिया था पहले ही और आधा बचा हुआ था। तो अभी मैं इसको बना रही हूँ। तो चलिए इसे एक मिक्सिंग बाउल में हम निकाल लेते हैं और अब हम इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। तो आप चाहे तो दूध से भी इसका डो लगा सकते हैं या फिर नॉर्मल पानी से भी लगा सकते हैं। मैं नॉर्मल पानी से ही इसका डो लगा रही हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसको मिक्स करेंगे। ध्यान रखिएगा इसका जो डो है ना थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाना है, क्योंकि हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे ना तो थोड़ा सा ये फूल करके टाइट हो जाता है। तो देखिए इस तरीके से ना इसको एकदम सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। तो बस इसको इसी तरीके से मिक्स करके छोड़ दीजिएगा, इसको इकट्ठा अभी मत कीजिएगा। अभी इसी तरीके से हम इसको ढक देंगे और ढक करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इस तरीके से बनाकर देखिएगा gulab jamun इतना बढ़िया बनता है ना, एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होता है। और जब तक ये रेस्ट कर रहा है 10 मिनट के लिए ना, तब तक हम इसके आगे की तैयारी कर लेंगे, यानी कि चाशनी भी बना लेंगे और इसके अंदर स्टफिंग भरने के लिए हम मावा भी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए देखिए मैंने एक कटोरी से डेढ़ कटोरी इसमें चीनी डाला है। अगर मैं वज़न में बताऊं तो ये लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब होगा। चाशनी थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाइएगा, क्योंकि gulab jamun के लिए चाशनी थोड़ा सा ज़्यादा रहता है ना तो अच्छा रहता है। अब डेढ़ कटोरी हमने इसमें चीनी डाला था, तो डेढ़ कटोरी हम इसमें पानी भी ऐड कर लेंगे और इसको मिक्स करेंगे और चीनी को पानी में घुलने देंगे और इसकी चाशनी तैयार करेंगे। इसकी जो चाशनी है फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस तीन से चार मिनट में ही ये तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए चाशनी में उबाल आ रहा है, अच्छे से ये बॉईल हो रहा है। अभी हम फ्लेवर के लिए इसमें केवड़ा एसेंस ऐड कर रहे हैं, आप चाहे तो इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए चाशनी को और पका लेते हैं। तो देखिए इसको पकते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। तो फिंगर की मदद से इसको इस तरीके से टच करके देखिएगा, इसमें देखिए बिल्कुल भी तार नहीं बन रहा है। बस ये आप जब इसको टच करेंगे ना तो ये चिपचिपा सा लगेगा, थोड़ा सा गाढ़ा लगेगा। तो यहाँ पर हम फ्लेम को बंद कर देते हैं क्योंकि हमारी चाशनी रेडी हो गई है। इसे उतार करके साइड में रख देंगे। और अब मैंने दोबारा से गैस पर एक फ्राई पैन रखा है और अब हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी फुल फैट मिल्क लिया है, जिसमें मैंने थोड़ा सा मलाई भी ऐड किया है, यानी कि मलाई के साथ में मैंने दूध लिया है।
अब यहाँ पर हमारा जो खोया है बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाए, उसके लिए मैं इसमें एक कटोरी मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ और साथ ही में तीन चम्मच मैं इसमें चीनी भी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालेंगे क्योंकि gulab jamun के अंदर भी मिठास होगा, तो इसमें थोड़ा सा कम ही मीठा रखेंगे। आप चाहे तो केवल दूध से भी इस मावा को बना सकते हैं, बस दूध को उबाल उबाल करके गाढ़ा कर लीजिएगा। बस फ़र्क इतना रहेगा कि दूध को उबालने में आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन इस तरीके से अगर आप मिल्क पाउडर डाल करके मावा या फिर खोया तैयार करेंगे ना तो बहुत जल्दी फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से गाढ़ा होने तक पका लेंगे। देखिए जब इस तरीके से ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए ना तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। हमारा जो खोया है बनकर तैयार हो गया है। इसे भी उतार करके साइड में रख देते हैं। और इधर हमारा gulab jamun वाला डो भी अच्छे से रेस्ट कर चुका है, बढ़िया सा फूल गया है। इसे एक बार अच्छे से मसल लेते हैं ताकि ये अच्छे से चिकना हो जाए। तो इस तरीके से हथेली के ऊपर रख करके दोनों हथेली से इस तरीके से मसलते हुए अगर आप इसको चिकना करेंगे ना तो फटाफट से हो जाता है, बहुत ही बढ़िया सा चिकना हो जाता है इस तरीके से। तो देखिए जब ये इस तरीके से अच्छे से चिकना हो जाएगा ना तब हम क्या करेंगे कि इसकी लोई तोड़कर तैयार करेंगे। उसके लिए हम इसको रोल के जैसा पहले बना लेंगे और फिर इसको छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लेंगे। इस तरीके से करने से जो gulab jamun का साइज होता है ना एक साइज में बनकर तैयार होता है। तो देखिए इस तरीके से हमने सारी लोई को कट कर लिया है। अब एक एक करके हम इसकी गोलियाँ तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हथेली के बीच में रख करके थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसको राउंड शेप देंगे पहले और फिर इसको थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। ये देखिए क्योंकि हम gulab jamun chamcham बना रहे हैं ना तो इस तरीके से चपटा करके बनाएंगे। आप चाहे तो सिलेंडर शेप में भी बना सकते हैं या फिर इस तरीके से चपटा करके भी बना सकते हैं। बस ध्यान इस बात का देना है कि जब हम इसका बॉल बना रहे हैं ना तो इसमें बिल्कुल भी दरारें नहीं होनी चाहिए, एकदम चिकना बॉल बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए आधा से ज़्यादा हमने gulab jamun के लिए लोइयाँ तैयार कर ली है और थोड़ा सा मैंने अभी बचा लिया है। और जब तक हम इसको फ्राई करेंगे ना तब तक हम बाकी के बचे हुए लोइयाँ को भी तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के लिए। तो gulab jamun को फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम गर्म रखना है, बहुत ज़्यादा कम गर्म भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है। तो पहले छोटा सा टुकड़ा हम इसमें डालकर देखेंगे। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा तेल गर्म हो गया है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है। तो बस इसी तरीके से तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और फ्लेम को मीडियम रखना है स्टार्टिंग में। अगर तेल बहुत कम गर्म रहेगा ना तो gulab jamun के फटने के चांसेस रहते हैं। तो एक एक करके हम सारे gulab jamun वाले बॉल्स को इसमें डाल देंगे जितना एक बार में आ सकता है। तो इसी तरीके से सारे gulab jamun वाले बॉल्स को इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो इसी तरीके से हम सारे gulab jamun वाले बॉल्स को तेल में डाल देंगे और एक तरफ से इसको फ्राई होने देंगे। जब एक तरफ से हल्का सा कलर आ जाए तब हम ये सारे gulab jamun वाले बॉल्स को पलट लेंगे।
ये देखिए कितना बढ़िया फूल कर तैयार हुआ है। इस तरीके से हम सारे बॉल्स को पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए gulab jamun के ऊपर बहुत ही बढ़िया सा कलर आ चुका है, बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको निकाल लेंगे और फटाफट से चाशनी में इसको डाल देंगे। चाशनी यहाँ पर गर्म रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन गर्म रहना चाहिए। तो अब क्या करना है कि इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको ढक करके छोड़ देंगे, तब तक हम बाकी के बचे हुए gulab jamun को भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इसी तरीके से हमारा दूसरा बैच भी फ्राई हो गया है, इसे भी निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमने पहला वाला बैच डाल करके छोड़ा था चाशनी में ना, ये अच्छे से फूल गया है। ये देखिए अगर gulab jamun परफेक्ट बना है ना तो चाशनी को इसमें भरने में टाइम नहीं लगता है, फूलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। देखिए 10 से 15 मिनट में ही ये अच्छे से फूल गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं, तब हम इसमें दूसरा बैच डालेंगे। लेकिन उससे पहले हम चाशनी को गर्म कर लेंगे, तब इसमें दूसरा बैच डालेंगे, क्योंकि चाशनी ठंडा रहेगा तो gulab jamun के अंदर चाशनी अच्छे से भरेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमारा gulab jamun जो है बन करके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। अभी क्या करेंगे कि हम एक एक gulab jamun को इस तरीके से बीच से कट कर लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं अंदर से कितना बढ़िया चाशनी भरकर तैयार हुआ है। अब हमने जो मावा बनाकर रखा था ना, उसको इस तरीके से छोटी-छोटी लोइयां बनाकर तैयार करेंगे और इसको चपटा कर लेंगे इस तरीके से, और फिर इसके बीच में इस तरीके से लगा लेंगे और ऊपर से इसको दूसरे वाले कटे हुए पीस से कवर कर लेंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया मिठाई बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए gulab jamun chamcham बहुत बढ़िया लगता है खाने में, आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अब सिंपल gulab jamun तो हम हमेशा ही खाते हैं, अगर आप इस तरीके से मावा की स्टफिंग वाला ये gulab jamun chamcham बनाएंगे ना तो बहुत बढ़िया लगता है खाने में। तो देखिए मैंने सारे gulab jamun को इसी तरीके से स्टफिंग लगा करके तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम चांदी का वर्क लगा लेंगे इस तरीके से, देखने में बहुत बढ़िया लगेगा। और अब मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो चलिए आप भी इसे बनाइए और एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।